हेलो एवरीवन, Pinkakinu kitchen में स्वागत है आपका। आज हम बनाएंगे खट्टी मीठी बहुत ही टेस्टी चटपटी नींबू का आचार या नींबू की चटनी। आप जो भी बुला लो, लेकिन बहुत ही टेस्टी बनती है। अभी गर्मियों में हमें सब्जियां खाना कहाँ पसंद है, तो पराठे या फिर आप राइस के साथ इसे एंजॉय कर सकते हो। बस करना क्या है, देसी लोकल हमें नींबू ले लेने हैं, पतली छाल के, मोटी छाल के नहीं, और एकदम खट्टे नींबू लेने हैं। मैंने यहाँ पे आठ नौ नींबू लिए हैं, उसके इस तरह से छिलका निकाल रही हूँ चाकू की मदद से। आसानी से निकल जा रहा है क्योंकि ये पतली छाल है। तो बस साइड में जो उसका वाइट पार्ट जो रेसा का आता है वो भी हम निकाल देंगे और रेडी कर देंगे। जितने भी छिलके बचे हुए हैं आप इसको वेस्ट मत करिए, प्लांटेशन में यूज़ कर दीजिए या फिर आप इसका पाउडर बनाकर जब बर्तन साफ़ करो तब आप उसमें यूज़ कर सकते हो। चिकनाई इससे अच्छे से निकल जाती है। तो रेडी है हमारे सारे छिलके निकाल कर नींबू। अब इसे टुकड़ों में काट लेंगे ताकि जो बीज का, नींबू का जो बीज होता है उसे निकाल दे आसानी से। उसे निकालने का यही एकदम इजी तरीका है कि इसे टुकड़ों में काट ले और वो बीज का पार्ट है उसका वो निकल जाएगा। बीज निकालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि वो मुंह में आएगा तो काफ़ी कड़वा लगेगा और हमें मिक्सी में ग्राइंड भी करना है, तो जैसे ही वो पल्प बनेगा तो वो कड़वा हो जाएगा। तो ये ध्यान रखें कि नींबू के सारे बीज निकल जाए। अब मिक्सी में हमें इसे पीस लेना है। इस तरह से उसके थोड़े से पल्प जैसा बन जाएगा नींबू का। अब एक कढ़ाई ली है मैंने, उसमें दो चम्मच ऑयल में एक चम्मच मैंने ज़ीरा डाला है। यहाँ पे एक टुकड़ा तेज पत्ता का और दो मैंने लविंग ली है। एक सूखी लाल मिर्च को तोड़कर उसमें डाल देना है और थोड़ा सा इसे भून लेना है। दो मिनट में ये तड़का जैसा आ जाए, इसमें हम डालेंगे गुड़। एक कटोरी जितना मैंने गुड़ लिया है, जितने नींबू लिए उसी के सामने मैंने इतना गुड़ लिया है। आप शक्कर का भी उपयोग कर सकते हो। तड़के में थोड़ा मिक्स कर देंगे गुड़ को। इसमें डालेंगे हम नींबू का pulp. Medium to low flame में ही रखना है गैस का फ्लेम, बहुत ही हाई फ्लेम में हमें इसे नहीं बनाना है। इसे बनाने में टोटल दस से बारह मिनट लग जाएंगे, इसीलिए मैं कह रही हूँ लो फ्लेम में ही हमें बनाना है, हाई फ्लेम में नहीं बनाना है। इसमें डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक। यहाँ पे एक चम्मच जितना मैंने आचार का, स्वीट आचार का मसाला लिया है, वो ऑप्शनल है लेकिन अच्छा लगता है। इसमें मैंने धनिया पाउडर, चुटकी मैंने यहाँ पे हल्दी डाली है और एक चम्मच जितना रेड चिली पाउडर, जो कश्मीरी लाल मिर्च होती है वो ली है। काफ़ी तीखी वाली लाल मिर्च नहीं ली है, कश्मीरी लाल मिर्च ली है। बस सभी को अब अब अच्छे से हम मिक्स करेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम में गुड़ जब तक पक जाए और पिघल जाए तब तक इसे पकाएंगे। ज़्यादा नहीं पकाना है इसे, दस बारह मिनट ऐसे ही पकेंगे और आप देख सकते हो जैसे जैसे हम पकाएंगे ये थोड़ा गाढ़ा बनता जाएगा। लो टू मीडियम फ्लेम में इस तरह से मैं सामने से दिखा रही हूँ, ये थोड़ा सा गाढ़ा हो रहा है।
अब मुझे टोटल दस मिनट लगे हैं और मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। इसे ऐसे ही बर्तन में हमें ठंडा करने रख देना है, गर्मा गर्म नहीं। जब तक ये ठंडा हो जाएगा, देखिए इस तरह से चटनी के जैसा हो जाएगा, तो अचार हमारा एकदम परफेक्टली रेडी है। इसे अभी हमें कांच के बर्तन में ही निकालना है। आप लंबे समय तक इसका उपयोग कर सकते हो, लेकिन ये तो मैंने काफ़ी कम बनाया है तो एक हफ्ते में ही ये अचार चट हो जाएगा। बहुत ही टेस्टी, खट्टा मीठा, डिलीशियस ये अचार आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर से बताना and like, share and subscribe for more. Thank you.